दुनिया भर में रूस के युक्रेन पर हमले की कड़ी आलोचना हो रही है आशंका ये भी जताई जा रही है कि रूस के युक्रेन पर हमला कर देने से एक बार फिर से तीसरा विश्व युद्ध छिड़ सकता है लेकिन इन सब के बीच एक ताजा रिपोर्ट में खुलासा हुआ है कि इस जंग से अमेरिका की बल्ले बल्ले हो गई है अमेरिकी रक्षा कमपनिया हतियारों की आपूर्ती करके अर्बो डॉलर कमा रही है वहीं चीन की भी चांदी हो गई है आईए समझते हैं कैसे एशिया टाइम्स की एक रिपोर्ट के मताबिक इस जंग से डिफेंस के शेत्र में बड़े पैमाने पर खर्च शुरू हो गया है यूरोपिय यूनियन ने एलान किया है कि वह 45 करोड यूरो के हतियार खरीदेगा और उसे यूक्रेन को सौंपेगा उधर अमेरिका ने कहा है कि वह 35 करोड डॉलर की एक्स्ट्रा सैने साहिता देगा इससे पहले अमेरिका ने 65 करोड डॉलर की सैने साहिता यूक्रेन को दी थी इन सब को मिलाकर अगर देखें तो अमेरिका और नेटो देश 17,000 एंटी टैंक हतियार और 2000 एंटी एरक्राफ्ट मिसाइले भेज रहे हैं यही नहीं रिपोर्ट्स के मताबिक यूक्रेन ने रूस के खिलाफ विद्रोही गुट को पैदा करने के लिए इन सब फैसलों से दुनिया की दिगज हतियार निर्माता कमपनियों की चांदी हो गई है इसे इस तरह से समझ सकते हैं कि अमेरिकी कमपनी रेथियान स्टिंगर मिसाइल बनाती है इसके अलावा रेथियान लोखीड मार्टिन के साथ मिलकर जेवलिन एंटी टैंक मिसाइल भी बनाती है जिसे अमेरिका और दूसरे नेटो देशों ने बड़े पैमाने पर यूक्रेन को दिया है यूक्रेन पर रूस के हमले के बाद से ही लोखीड और रेथियान के शेर के दाम 16% और 3% तक बढ़ चुके हैं इसके अलावा ब्रिटेन की कमपनी BAE सिस्टम के शेर के दाम भी 26% से बढ़ चुके हैं ये कमपनीयां अब अपने निवेशकों को होने वाली कमाई के बारे में बता रही हैं रेथियान ने 25 जनवरी को कहा था कि UAE में ड्रोन हमले और साउथ चाइना सी में तनाव को देखते हुए रक्षा खर्च बढ़ने जा रहा है इससे हमें फाइदा हो सकता है अब युक्रेन की जन्ग शुरू होने के बाद जर्मनी और डेनमार्क दोनों ने ही रक्षा बजट बढ़ाने का फैसला किया है हतियार उद्योग की बात करें तो इसमें सबसे आगे अमेरिका है साल 2016 से लेकर साल 2020 तक के बीच दुनिया में कुल बिके हतियारों में से 37 फीजदी अमेरिका ने ही बेचे थे इसके बाद रूस ने 20 फीजदी, फ्रांस 8 फीजदी, जर्मनी 6 और चीन 5 फीजदी हतियार बेच चुका था इन देशों के अलावा कई और देश हैं जो इस भीशन जंग से जम कर कमाई कर रहे हैं इसमें तुर्की सबसे आगे है जो रूस की चेतावनी के बाद भी यूकरेन को अपने घातक हमलावा ड्रोन दे रहा है इससे उसका हतियार उद्योग चमक गया है इसके अलावा इसराइल का रक्षा उद्योग भी जम कर कमाई कर रहा है उदर रूस को इस जगडे से करारा जटका लगा है पश्चीमी देशों के प्रतिबंद की वज़े से रूस का रक्षा उद्योग भारी नुकसान उठा रहा है रूस से भारत लगा तार अपने हतियारों को खरीद रहा है इदर अमेरिका भी भारत पर दबाब बना रहा है कि रूस के हतियारों की खरीद को और कम किया जाए ऐसे में रूस के लिए अब हतियारों के लिए मार्केट तलाश करना बहुत मुश्किल हो जाएगा रूसी हत्यारों की कमी से अब हत्यार बजार में अमेरिका और पश्चिमी देशों का कबजा बढ़ सकता है इसके अलावा चीन अब खाडी देशों में हत्यारों की बिक्री को बढ़ा सकता है हाल ही में चीन को UAE से एक बड़ा ओर्डर मिला है विलेन ना तो रूस है और ना ही यूक्रेन बलकि अमेरिका तो आज के इस वीडियो में इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इससे लाइक और शेयर करना ना भूले और IBC24 के यूट्यूब चैनल खबर बिबाग को जरूर सब्स्राइब करें नामस्कार